आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने जो चैट्स हैं या फिर मैसेजेस हैं व्हाट्सएप पे या फिर telegram पे, वो मैसेजेस सारे के सारे आप कैसे सेव कर सकते हैं, मतलब कि ट्रांसफ़र कर सकते हैं किसी दूसरे एप्लीकेशन में। अब व्हाट्सएप की प्राइवेसी पॉलिसी जब से चेंज हुई है तब से बहुत से लोग मूव कर रहे हैं व्हाट्सएप से telegram पे। तो आज की इस वीडियो में यही सिखाने वाला हूं कि कैसे आप अपने जो चैट्स हैं उसको एक्सपोर्ट कर सकते हैं telegram में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
चैट्स को अगर आप एक्सपोर्ट करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको जाना है व्हाट्सएप में, और व्हाट्सएप में जिसका चैट आपको एक्सपोर्ट करना है, लेट सपोज़ कि मुझे अपने एक फ्रेंड का जो भी मैसेज है वो एक्सपोर्ट करना है, जो भी चैटिंग है, तो इसके लिए आपको यहाँ पे जो राइट साइड में सबसे ऊपर थ्री डॉट्स दिख रहे हैं इस पे आपको टैप करना है। और टैप करने के बाद यहाँ पे आपको मोर का ऑप्शन मिल जाएगा, मोर पे आपको जाना है और मोर पे जाने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा एक्सपोर्ट चैट। तो एक्सपोर्ट चैट वाले ऑप्शन पे आपको टैप करना है। जैसे कि एक्सपोर्ट चैट पे मैं टैप करता हूँ और एक्सपोर्ट चैट चैट पे जब आप टैप करेंगे तो यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है कि मतलब जो मीडिया फाइल्स हैं, जैसे कि फ़ोटोज़ हैं, वीडियोज़ जो शेयर हुई हैं, जो लोकेशन है, ये सारी चीज़ें मीडिया के अंदर आती हैं। तो अगर आपको मीडिया इंक्लूड करना है तो आप इंक्लूड कर लीजिए, विदाउट मीडिया करना तो विदाउट मीडिया। मैं मीडिया को इंक्लूड करता हूँ, इंक्लूड मीडिया। और इंक्लूड मीडिया करने के बाद आपको यहाँ पे ढेर सारे ऑप्शंस आ जाएंगे, जैसे कि नियर बाई शेयर आप एम आई शेयर से भी किसी के पास भेज सकते हैं और शेयर मी से भी आप भेज सकते हैं। व्हाट्सएप पे आप व्हाट्सएप तो नहीं करना है, telegram पे आप इसे एक्सपोर्ट कर सकते हैं, ड्राइव पे आप सेव कर सकते हैं, तो ड्राइव पे भी सेव आप बिना किसी प्रॉब्लम के कर सकते हैं, फाइल्स आपके साथ भेज सकते हैं, जीमेल पे सेव कर सकते हैं और ब्लूटूथ से भी किसी को भेज सकते हैं। तो ये सारे ऑप्शन हम लोगों को मिल जाते हैं। हम लोग को यहाँ पे जाना है telegram पे। telegram वाले वालों ने जल्दी ये ऑप्शन दिया है एक्सपोर्ट चैट करने का, इंपोर्ट कर सकते हैं आप इस पर। तो telegram पे मैंने टैप किया और telegram पे टैप करने के बाद यहाँ पे हम लोगों को बोल रहा है कि हम लोगों को एक कॉन्टैक्ट सेलेक्ट करना है जिस पे कि सारी चैट्स ट्रांसफ़र होंगी। तो वल्चर यहाँ पे लिखा हुआ है, तो इस पे हम लोग इंपोर्ट पे टैप कर देते हैं। और इंपोर्ट पे टैप करने के बाद यहाँ पे आप देखिए कि please keep Telegram open until the import is completed. तो वहाँ से सारे मैसेजेस इसमें ट्रांसफ़र हो रहे हैं, आप उस आ, दिखाई दे रहा होगा। तो यहाँ पे आ, आ रहा है चैट इंपोर्टेड सक्सेसफुली, ठीक है। तो चैट हम लोगों का इंपोर्ट हो चुका है और हम लोग डन करते हैं। और अब देखिए कि जितने भी मैसेजेस मेरे वहाँ पे थे वो सारे मैसेजेस मुझे यहाँ पे देखने के लिए मिल, मिल रहे हैं। इवन जो मैंने जी I F और स्टिकर्स भी शेयर किए हैं वो सारे भी आ, मुझे यहाँ पे देखने के लिए मिल रहे हैं। तो इस तरीके से आप व्हाट्सएप की जो चैट्स हैं आ, उसको यहाँ पे इंपोर्ट वो मतलब व्हाट्सएप से एक्सपोर्ट कर सकते हैं और telegram पे इंपोर्ट कर सकते हैं। तो ये एक सिंपल तरीका था। बाकी अगर आप स्विच करना चाहते हैं telegram से, वो व्हाट्सएप से telegram पर सिक्योरिटी पर्पसेस के लिए या फिर अपनी प्राइवेसी मेंटेन रखने के लिए, तो आप इस तरीके से अपनी जो चैट है उसे एक्सपोर्ट कर सकते हैं और फिर आप telegram पे परमानेंटली आ सकते हैं। तो ये काफ़ी ज़्यादा मोस्ट रिक्वेस्टेड वीडियो थी अभी तक की। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो समझ में आ गई होगी। अगर आपका कोई डाउट है तो आप वीडियो के में कमेंट करके पूछ सकते हैं मुझसे। अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम है तो आप मुझे मेल कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye and take care.